हेलो मेरे कक्षा आठ के प्यारे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप सब? मैं आपकी हिंदी अध्यापिका आद्या मैम जुड़ चुकी हूँ Magnet Brains पे, जहां आपको मिल रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। किंडरगार्टन से लेकर के ट्वेल्थ तक cbse बोर्ड के इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को और क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को। फिर आप UP board, MP board, Rajasthan board, Delhi board या फिर बिहार बोर्ड से हो बच्चों, आपके पूरे सिलेबस को कवर करा रही है हमारे Magnet Brains की पूरी टीम। अगर आपको E-book या फिर E-Notes चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ओपन कर लो और गो थ्रू कर लो। जो बच्चे नए हैं भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों को शेयर कर दो। देखो, मैं हो सकता है आपके लिए नई हूँ, क्योंकि मैं कक्षा आठ का ये जो अभी पार्ट लेकर के आई हूँ वो है अतिरिक्त चैप्टर जो आपकी क्लास सिक्स की ncert book चल रही है दूर्वा भाग तीन। इसमें कुछ और चैप्टर्स जो हैं, पार्ट है, वो ऐड हुए हैं। आज मैं उसी में से एक वीडियो लेकर के आई हूँ जो कि है हमारा पाठ 18, aao patrika nikale. एक चीज बताओ, पाठ पे बढ़ने के पहले एक चीज मुझे बताओ आप लोग, कितने बच्चे यहाँ पे ऐसे हैं जिन्होंने कभी पत्रिका नाम सुना है? क्या कभी आपने सुना है जब शादी की बात होती है तो जन्म पत्रिका निकाली जाती है? कई लोग पत्रिका न्यूज़पेपर को भी कहते हैं, कई पत्रिकाएं आपके विद्यालय की पत्रिकाएं होती हैं, अर्थात मैगजीन होती है। यहाँ किस पत्रिका की बात है वो मैं आपको बता दी हूँ। यहाँ जिस पत्रिका की बात हो रही है बच्चों वो है मैगजीन की। क्यों है? अब आप देखो, जैसे पाठ पढ़ते जाओगे ना आपको समझ में आ जाएगा कि जो बच्चे बना रहे हैं ये बोले ना कि aao patrika nikale, मतलब पत्रिका निकाल रहे हैं, मतलब कोई चीज पब्लिश कर रहे हैं, तो जन्म पत्रिका की बात तो बिल्कुल भी नहीं होगी। समझ में आया? क्योंकि ये निकालने की बात है, जन्म ये क्या कर रहे हैं भाई, निकाले मतलब यहाँ पे बेसिकली बात हो रही है पब्लिश कराने से, ठीक है। अब देखते हैं क्या हम लोग मिल करके क्लास सेवेंथ के बच्चे मिल करके पत्रिका पब्लिश करा सकते हैं या फिर मैगजीन पब्लिश करा सकते हैं, ये प्रश्न है और इसका उत्तर देखते हैं आगे। देखो, पाठ शुरू करने के पहले थोड़ा सा हम अपने लेखक को भाई जान लें। तो लेखक का कोई परिचय तो दिया नहीं है, अंत में नाम लिखा है, मैं उस पर आपको बता रही हूँ। इनका जो नाम है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी। मैं आपको बता दूं जो हमारे ये लेखक हैं, इनका खुद ये संपादक रह चुके हैं पराग पत्रिका के। ये I think जहां तक मुझे याद है सत्तर और अस्सी के दशक में, हाँ सत्तर और अस्सी के दशक में पराग पत्रिका बहुत फेमस थी और ये बच्चों के लिए थी, ठीक है, नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए। तो ये जो है उसके संपादक रह चुके हैं। इसका मतलब ये जो भी लिखे हैं, जो भी हमें बता रहे हैं, कहीं ना कहीं ये चीज सत्य होगी और क्योंकि इनको एक्सपीरियंस है इस चीज का, इनको अनुभव है, तो देखते हैं इन्होंने क्या बताया है और पत्रिका निकालने के लिए इन्होंने क्या-क्या चीजें लिखी हैं। और एक चीज बता दूं, जो हमारे सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी हैं, इन्होंने ये कविताएं भी लिखते हैं, पाठ भी लिखे हैं, इन्होंने यात्रा वृत्तांत भी लिखा है और भी कई सारी इनकी रचनाएं हैं। चलो इनकी देखते हैं ये वाली रचना जो पाठ है जिसका नाम है aao patrika nikale.
सबसे पहले रीड करते जाते हैं और इसकी व्याख्या समझाते चलते हैं। बहुत से बच्चों को लेखक बनने का शौक होता है, अपना नाम पत्रिकाओं में छपा देखना देखने का, बड़े होने पर अपने नाम की किताब छपी देखने का। यहाँ पे ये कह रहा है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको लेखक बनने का शौक होता है। अच्छा एक चीज बताओ, आपके मन में आया आद्या मैम ये लेखक होते कौन है और लेखक कैसे बनते हैं, लेखक बनने की क्या कोई डिग्री है? भाई देखो, अगर मैं ये कहूँ आप लेखक हो, मैं लेखक हूँ, तो क्या ये गलत होगा? आप बोलोगे लेखक मैम मैंने तो कोई कविता नहीं लिखी है, मैंने तो कोई चीज़ नहीं लिखी है, फिर मैं लेखक कैसे? भाई लेखक का सीधा सा मतलब है जो लिखता है। आप लिखते हो ना? क्यों, एक बात बताओ, आप कह रहे हो आप नहीं लिखते हो, तो एक चीज बताओ, जब आपको एग्जाम में परीक्षा के वक्त आपको पेपर मिलता है तो क्या आपने अभी तक कोई निबंध नहीं लिखा है? क्या आपने अभी तक कोई पैराग्राफ नहीं लिखा है? लिखा है ना। तो बच्चों जब आप ये लिखे हो, अपने विचार लिखे हो, तो क्या आप लेखक नहीं हो? बिल्कुल हो। आप लेखक के प्रारंभिक स्तर पे तैयार हो चुके हो। अब आपको उसके आगे बढ़ना है। कैसे बढ़ना है? लिखते जाओ। जैसे जैसे लिखते जाओगे आपको अनुभव आएगा और आपको पता चलेगा कैसे हम सही शब्दों का चयन कर सकते हैं और उसमें पारंगतता कैसे हासिल कर सकते हैं। मतलब भाई लेखक बनने के लिए आपको अनुभव चाहिए, आपको आपका क्रिएटिव दिमाग चाहिए और अपनी भावनाओं को व्यक्त करना आना चाहिए, बस यही चीज़ है। ठीक है, तो लेखक तो एक तौर पे आप भी हो, मैं भी हूँ। तो यहाँ पे वही बोल रहे हैं कि बहुत से बच्चे बच्चों को लेखक बनने का शौक होता है। शौक है कि नहीं? अब आप बताओ, आपको एक बड़े लेखक बनने का शौक है कि नहीं? ये आप हमें कमेंट सेक्शन में बताओ और अपने दोस्तों को भी शेयर करो और उससे पूछो क्या तुम्हें लेखक बनने का शौक है। देखो ये वीडियो आप जरूर अपने दोस्तों को शेयर करना, क्योंकि ये जो वीडियो के एंड में पता चलेगा पूरे ग्रुप का काम है। तो हो सकता है आप वीडियो शेयर करोगे, वीडियो को लाइक करोगे तो कहीं ना कहीं आपका एक खुद का एक ग्रुप बन जाएगा, क्योंकि आप लोगों के जिसके सेम विचार है वो एक जैसे हो जाएंगे। चलो आगे पढ़ते हैं। अब एक चीज में एक चीज और है, यहाँ पे लिखा है ना, अपना नाम पत्रिकाओं में छपा देखने का क्या आपको शौक है? एक बात बताओ, आपने कभी स्कूल में कोई मैगजीन में अपना आर्टिकल दिया है या फिर कोई भी चीज़ लिख करके स्कूल मैगजीन या फिर न्यूज़पेपर में दिया हो और वहाँ पे आपका वो आर्टिकल भी निकला और उसके साथ नाम लिखा हो, तो क्या आप उस पूरे एरिया को काट करके अपने पास नहीं रखते, उसकी फोटोकॉपी करा के नहीं रखते? रखते हो ना भाई। क्यों? क्योंकि उसमें आपका नाम है, वहां पे आपका प्रेम है आपके नाम से। तो ये वही चीज कह रहा है कि आपको यहाँ बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको लेखक बनने का शौक है और जिन्होंने कुछ लिखा है, जिनकी चीज़ें छपी हैं, रचनाएं छपी हैं, वो उसको संभाल करके रखते हैं। ठीक है, और बड़े होकर के अभी ऐसा सोचो मैं अपनी किताबें छपवाऊंगा या फिर छपवाऊंगी।
यह कोई बुरी बात नहीं, बल्कि अच्छी बात है, लेकिन इसके लिए तैयारी ज़रूरी है, जैसे खिलाड़ी बनने के लिए ज़रूरी है। बेटा ये कोई बुरी बात नहीं है, इवन ये बहुत अच्छी बात है। अगर आप लेखक बनना चाह रहे हो तो ये बहुत अच्छी बात है, ये इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन इसके लिए भी तैयारी चाहिए। तैयारी कैसे? देखो भाई, जब हम खिलाड़ी बनते हैं तो क्या आपको उस खेल के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़, कैसे खिलाड़ी बनोगे भाई? प्रैक्टिस करते चलोगे ना, हर रोज थोड़ा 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 करके खेलोगे, जैसे जैसे खेलते जाओगे आपको उसका अनुभव होगा और आप उस चीज़ में और पारंगत होते जाओगे। तो ये यहाँ पे भी वही कह रहा है, अगर आपको बड़े होके पत्रिका निकालनी है या फिर किताबें निकालनी है अपने नाम की तो बिल्कुल निकाल सकते हो, बहुत आसान है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन आपको उसकी तैयारी अभी से शुरू करनी पड़ेगी। चलो अब आगे देखते हैं क्या बोल रहा है। दुनिया के अधिकतर बड़े लेखकों ने अपनी पत्रिकाएं निकाली हैं, मतलब जो बड़े-बड़े लेखक हैं उन्होंने क्या किया, अपनी पत्रिकाएं निकाली हैं। तुम भी अपनी पत्रिका निकाल सकते हो। तुम अभी क्लास सेवेंथ में हो, एट्थ में हो, लेकिन तुम निकाल सकते हो, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है, बहुत ही आसानी से तुम लोग निकाल सकते हो, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आगे देखते हैं, बाजार से रूलदार कागज ले आओ। रूलदार मतलब बच्चों, जैसे ये मान लो ये आपका, ये देखो यहाँ पे दिखाती हूँ मैं, रुको, ये है ना, इस पे ये जो ऐसे ऐसे हम लाइन खींचते हैं ना, रूल हो जाता है, तो ये हो जाती है रूलदार। एक होता है सिंपल जिसपे हम ड्राइंग करते हैं, कोरा पृष्ठ जिसपे कोई भी लाइन नहीं होती, और एक होता है ऐसा रूलदार वाला, ठीक है। तो ये मैथ्स वाली या हिंदी वाली जो कॉपीज होती है ना, टेस्ट कॉपी बचपन में याद है हम लोग करते थे, ये होती है रूलदार, ठीक है। चलो ठीक है भाई, समझ गए। तो क्या करो, बाजार से जाओ और एक रूलदार कागज ले आओ, ले आना। फिर देखो क्या बोलते हैं, अपने भाई बहन से, अपने स्कूल और मोहल्ले के साथियों से बातचीत करो। अब क्या करो भाई, रूलदार कागज ले आए बाजार से, फिर अपने भाई बहनों से, अपने स्कूल और मोहल्लों के साथियों से बातचीत करो। क्या बातचीत करो? उनसे कहो कि पत्रिका निकालने जा रहे हो, उनसे बताओ कि तुम जो हो पत्रिका निकालने जा रहे हो, वे तुम्हारी पत्रिका पत्रिका के लिए कुछ लिखे। वो तुम्हारी जो तुम पत्रिका निकालने जा रहे हो, पहले बात तो इसके बारे में बताओ कि मैं जो हूँ क्या कर रहा हूँ, पत्रिका निकाल रहा हूँ। पत्रिका निकालने के लिए आप बताओ, फिर वो बोलो कि भाई मैं निकालने जा रहा हूँ और अगर तुम्हें कुछ लिखना है, अपनी कोई रचना दो। कैसे? फिर वो क्या हो सकती है, कविता हो सकती है, कहानी, लेख, चुटकुले, जो भी जी में आए उसको लिखो। तुम्हें जो भी, किस किस से, अपने दोस्तों से बोल सकते हो, अपने मोहल्ले वालों से बोल सकते हो, अपने घर के पेरेंट्स से बोल सकते हो, टीचर से बोल सकते हो, स्कूल वाले बच्चों से बोल सकते हो। बोलो कि मैं पत्रिका निकाल रहा हूँ, मुझे आर्टिकल चाहिए, तुम जो भी चाहो लिखो। फिर वो चुटकुला हो, कहानी हो, कविता हो, लिख करके मुझे दो और मैं उसको छापूंगा अपने पास। ठीक है, आगे क्या बोलता है, इसके लिए तुम्हें अपनी रचना दे दें। और पत्रिका निकालने के लिए क्या करें, तुम्हें वो अपनी रचना दे दें।
चलो आगे देखते हैं। जब सारी रचनाएं इकट्ठा कर लो तब उसे साफ साफ हाथ से रूलदार कागज पर लिख लो, या तुम्हारे साथियों में जिसकी हस्तलिपि बढ़िया हो उससे लिखवा लो। देखो बच्चों, अब क्या करो, सबने अपनी अपनी रचनाएं दे दी। अब रचनाएं देने के बाद क्या है, तुम क्या करो, जो रूलदार पेपर लाए हो तुम मार्केट से, बाजार से, उसमें सुंदर सुंदर राइटिंग में उनकी रचनाओं को लिखते जाओ। वो राइटिंग सुंदर होनी चाहिए क्योंकि लोग पढ़ें तो उसको स्पष्ट रूप से और अच्छा लगे। अब अगर मान लो तुम्हारी राइटिंग अच्छी नहीं है तो भी उसका उपाय हमारे लेखक ने दिया है। कैसे दिया है? तुम्हारे दोस्तों में कोई भी ऐसा हो जिसकी हस्तलिपि मतलब हाथ से लिखे हुए जो अक्षर हैं, हस्त मतलब हाथ और लिपि मतलब बच्चों हिंदी में हम जो अक्षर लिखते हैं ना वो, तो जो हम जिस लिपि से लिख रहे हैं हस्तलिपि मतलब हैंड राइटिंग हम जिसको इंग्लिश में बोलते हैं बेसिकली, तो जिसकी राइटिंग अच्छी हो तो मुझसे लिखवा लो अगर तुम खुद नहीं लिख पाओगे तो। फिर अगर कोई ड्राइंग या पेंटिंग बनाना चाहे तो उसी उसी साइज के बिना रूल वाले कागज पर उससे बनवा लो। बिना रूल वाले कागज पर भाई क्यों? क्योंकि देखो रूलदार कागज पर कोई चीज लिखी रहती है ना, कोई भी चीज, पिक्चर, कोई भी तस्वीर हो, वो कोरे कागज पे अच्छी लगती है, किसी लिखी हुई चीज पर बनेगी तो वो मजा नहीं आता है। और एक चीज बच्चों देखो, क्योंकि ये आप लोग class 8 के लेवल पर निकलवा रहे हो तो 8 से नीचे वाले बच्चे भी पढ़ेंगे, बहुत लोग पढ़ेंगे, और कहीं भी किसी भी पार्ट में जब तस्वीर आती है ना तो हमारा दिमाग तस्वीर को ज़्यादा अच्छे से अपने दिमाग अब जो है अंदर स्टोर कर लेता है, और तस्वीर चीज़ों को ना आकर्षित बनाती है। तो क्या करो, अपने कुछ दोस्तों से बोलो जो ड्राइंग में पारंगत हो, जो बहुत अच्छा चित्रकारी करते हो, उनसे बोलो, मान लो अगर तुम्हारा ये इतना दूर में ये रेड जितना दुख रहा है, ये इतना एरिया है, तो इतना दूर का कागज ले लो, कौन सा रूलदार नहीं, जिसमें रूल नहीं हो, ड्राइंग जिस पे करते हैं प्लेन पेपर ले लो, इस पे उससे अपनी ड्राइंग बनवा लो और उसको यहाँ पे लगवा लो। ठीक है भाई, अब क्या करना है, फिर उसी रचनाओं, हाँ फिर उस रचनाओं के बीच में लगा लो, सबको इकट्ठा कर खुद ही से सिल लो। क्या करो भाई, सब चीज को इकट्ठा कर लो और फिर खुद से उसको सी लो, मतलब सिल लो। देखो अब कैसे, क्योंकि भाई जब तुम काम करोगे तो तुम्हारे पास अलग अलग शीट होगी। मान लो दस लोगों ने रचना दी तो कम से कम दस पेज तो बनेगा, उसको आपस में क्या करो, सिल लो। जैसे स्टेपलर करते हैं ना, पहले के टाइम पे बाइंडिंग होती थी या फिर हम लोग उसको सिलने का काम करते थे, तो वो बोल रहे हैं। आगे, पत्रिका को खूबसूरत बनाने के लिए उसका कवर मोटा कागज का रखो। अब उसको कैसे खूबसूरत हम और बना सकते हैं, उसका जो कवर है, जो फ्रंट पेज है, उसको मोटा रखो। देखो आप लोग असाइनमेंट बनाते हो ना बच्चों, ढेर सारे पेजेस का, लेकिन उस पेज में भी जो सबसे ऊपर वाला जो पृष्ठ होता है जिसमें आप अपना नाम लिखते हो, अपनी इंफॉर्मेशन लिखते हो, वो बहुत अट्रैक्टिव बनाते हो, क्योंकि आपको भी पता है टीचर को जितना आपका पहला पेज अट्रैक्टिव दिखेगा उसको अंदर पढ़ने का मन करेगा और आपको मार्क्स ज्यादा मिलने के चांसेस होंगे। तो ये वही बात बोल रहा है भाई, क्योंकि कहा जाता है ना first impression is a last impression. पहला जब किसी पे आपका एक अच्छा अनुभव दिख गया, इसका मतलब हमारे दिमाग में वो उसके जो चित्र है वो छप जाता है कि ये अच्छा होगा। कोई भी चीज जब अच्छी दिखती है ना तो हम लोग उसको तुरंत ले लेते हैं। तो ये वही चीज कह रहा है कि भाई पत्रिका को खूबसूरत बनाने के लिए क्या करो, उसका कवर मोटे कागज का रखो और उस पर रंगीन कागज व रंग से सजावट कर लो। मतलब उसका जो कागज रखो उसमें उसमें अलग अलग रंगीन कागज रखो और उसको सजा लो अच्छे से। आगे देखो, अपनी पत्रिका का कुछ नाम रखो। क्या करो, अपनी पत्रिका का कुछ नाम रख लो। जैसे जो हमारे लेखक है वो पराग पत्रिका के वो संपादक थे ना थोड़े टाइम के लिए, उसी प्रकार भाई अपनी पत्रिका का भी कोई एक नाम रख लो। पृष्ठों पर नंबर डालो, जो उसके पृष्ठ है उस पर क्या करो, नंबर डालो। मान लो अगर दस बारह है तो एक दो तीन चार करके नंबर डालो। फिर शुरू शुरू में एक सूची बना लो, किसी पृष्ठ पर सॉरी किस पृष्ठ पर किसकी रचना है, मतलब कौन सी सूची बना लो भाई, इंडेक्स बना लो। स्टार्टिंग में क्या करो, एक इंडेक्स बना लो, किस पेज पर किसने क्या लिखा है उसकी सूची बना लो। जैसे इंडेक्स कैसे बनेगा, मान लो तुमने ये बनाया, यहाँ पे तुमने संख्या लिख दी, ठीक है, यहाँ पे रचना का नाम लिख दिया और यहाँ पे क्या लिख दो, पृष्ठ संख्या, ठीक है। मैं ऐसे रफ बता रही हूँ। यहाँ पे तुमने क्या लिया, पृष्ठ संख्या लिख दी। चलो अब समझ में आ गया आपको। ये जो होता है ना फ्रंट पेज पे, वो क्या हो जाता है आपका इंडेक्स जिसको कहते हैं, वो हो गया, हमने बना लिया, यहाँ तक हो गया भाई, ठीक है। मतलब रचना इकट्ठा हो गई, पेंटिंग इकट्ठा हो गई। उसके बाद हमने कवर बना लिया, कवर बनाने का पेज नंबर डाल दिया, इंडेक्स डाल दिया, सब कुछ कंप्लीट हो गया। अब देखो क्या कह रहे हैं, आ, किसकी रचना लिख दो, वह लिख दो, ठीक है। पर तुम्हारी पत्रिका कितनी छोटी बड़ी हो या कितने लोग कितना कितना लिखेंगे, इसका हिसाब से तय करो। ये सब क्या करो भाई, पहले ये सब चीज़ें तय कर लो, क्या कि कौन क्या लिख रहा है, कि तुम्हारी जो पत्रिका है वो कितनी बड़ी होगी, वो दस लोगों की रचनाएं होंगी या चार लोगों की रचनाएं होंगी, कैसे होगी, ये सब चीज़ें पहले लोगों से बात करके पता कर लो ताकि तुम्हें ये चीज़ समझ आ जाए, ठीक है। आगे देखो, रंगीन पेंसिल से हर पृष्ठ का हा, हाशिया बेल बूटेदार बना सकते हो। देखो हाशिया क्या होता है पता है? हाशिया, सोचो सोचो सोचो, ये बहुत ही कॉमन चीज है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। हाशिया क्या होता है, सोचो जल्दी से बताओ मुझे।
भाई हाशिया बहुत ही आसान है बच्चों, हाशिया सोचो थोड़ा। हाशिया क्या होता है पता है? ये मान लो आपका पृष्ठ है और पृष्ठ पर याद करो जब आपको टेस्ट कॉपी मिलती है एग्जाम की, सबसे पहले काम आप क्या करते हो अधिकतर? देखो पृष्ठ पे एक और चीज होती है ना, रुको उसको भी ऐसे दिखाती हूँ, ऐसे ऐसे करके रूलदार कागज रहता है पूरा। टेस्ट कॉपी देने जा रहे हो, सबसे पहला काम क्या करते हो पता है? हाशिया खींचते हो, मतलब मार्जिन खींचते हो। मतलब क्या कह रहा है, रंगीन पेंसिल से हर पृष्ठ का हाशिया बेल बूटेदार बना सकते हो। हाशिया मतलब मार्जिन, ठीक है, अंग्रेजी में इसको हम मार्जिन कहते हैं और हिंदी में क्या बोलते हैं बच्चों? हाशिया। चलो अरे हम्म आगे बढ़ते हैं। अब आया बेल, मैम बेल बूटेदार क्या है? भाई बेल बूटेदार मतलब डिजाइन। जैसे मान लो तुमने ये बनाया, ये तुमने मार्जिन खींच ली, यहाँ पे तुमने अपनी रचनाएं लिखी, यहाँ पर तुमने ऐसे करके बना दिया या फिर बेल बना दिया, उसमें पत्तियां लगा दी, इस तरीके से कुल मिला के ये कह रहा है कि तुमने उसको सजाना है, ठीक। ये समझ में आ गया हाशिया और बेल बूटेदार क्या है, बना सकते हो। कोशिश करो कि तुम्हारे साथी लेखक अपना सोचकर लिखें, जो ना लिख पाए वह दूसरे किसी लेखक की रचना लिखें, लेकिन चोरी ना करें। मतलब आगे भी पढ़ लेते हैं एक लाइन, उस लेखक की रचना है यह लिख दें। देखो बच्चों, मतलब यहाँ पे ये कह रहा है जनरली कि कोशिश ये करो कि अब जो भी चीजें तुम रचनाएं लाए हैं लोग, अलग अलग बच्चे, वो उनकी खुद की लिखी रचना हो। ये नहीं कि अब वो मान लो कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, सोहनलाल द्विवेदी की ये कविता वो लिख दें और उसके नीचे लिख दें वो उन्होंने खुद लिखी है। नहीं भाई, ये चोरी करना हुआ, किसी और की मेहनत को हम खुद का नाम देंगे, ये चोरी करना है। और बच्चों इस पर कॉपीराइट का इशू भी होता है, ये लीगली भी मतलब कानूनी तौर पर भी ये चीज़ गलत है, ठीक है, और दंडनीय है। तो कोशिश क्या करना है आपको, अपने और जितने भी आपके दोस्त हैं, मित्र लोग हैं, उनकी जो रचनाएं लिखोगे कैसे लिखोगे, वो चोरी की ना हो, जो खुद की लिखो, और जो खुद नहीं लिख पा रहे तो वो किसी और की अगर ला रहे हो, मान लो ये कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, ये कविता ला रहे हो, तो उसमें नीचे से जो उनके कवि हैं उनका नाम लिखो, जैसे सोहनलाल द्विवेदी, वहां पे अपना नाम लिखने की फिर जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया, चोरी नहीं करनी चाहिए। मतलब कुल मिला के यहाँ से जो है कह रहे हैं ना कि यहाँ पे जब तय कर लो, और ये जो दो पैराग्राफ है इसमें यही बात वो बोल रहा है बच्चों की, सबसे पहली चीज़ मार्केट से पेपर ले आओ, उसमें तुम अपने डिस्कस करो लोगों से पहले कि कौन क्या क्या चीज़ें लिखेगा, उसका एक कह लो कि मैप तैयार करो, काम को बांट दो, या तो ऐसे कर लो, या तो फिर बोलो कि सब पहले ही बात कर लो, या तो पहले सब के सब जितने भी लोग हैं वो एक ही टॉपिक पर लिखे ताकि तुम्हें एक ही बुक का नाम समझ में आ जाए ईजिली, या तो फिर ऐसा करो कि सब अलग अलग लिखे, तुम्हें एक नॉर्मल बुक दे दो, बुक का नाम दे दो, शीर्षक देना ज़रूरी है, तुम उसमें ड्राइंग करो, रचनाएं सुंदर राइटिंग में लिखो, बुक कवर बनाओ, और बनाने के बाद जो रचना है उसको कोशिश करो कि वो स्वरचित हो, खुद की लिखी हो, ये नहीं कि हम दूसरे की लिखी कविता चुरा के लिख रहे हैं। और अगर लिखो तो भी क्या करो भाई, उसका नाम दे दो। यहाँ तक समझ में आ गया? चलो आगे बढ़ते हैं। अपनी पत्रिका निकालने के लिए तुम पांच बातें जरूर ध्यान में रखो। अब यहाँ पे बता रहे पांच बातों का विशेष ध्यान रखो पत्रिका निकालने के लिए। क्या क्या है भाई? पहला, हिज्जे दुरुस्त हो और भाषा और व्याकरण की अशुद्धियां ना हो। देखो बच्चों, ये जो वर्ड है ना हिज्जे, हिज्जे देखो कई लोग आपको इसके अलग अलग अर्थ बताएंगे, लेकिन मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं magnet brains आपको पूरी तरह से सही ज्ञान देने का पूरा प्रयास करता है। इसलिए मैं आपको बताऊं ये नेपाली शब्द है हिज्जे, और इसका जो इंग्लिश में होता है उसका मतलब है स्पेलिंग, और हिंदी में हम क्या कहते हैं वर्तनियाँ, ठीक है। तो भाई हिज्जे मतलब स्पेलिंग दुरुस्त हो, स्पेलिंग गलत नहीं हो। पत्रिका की बहुत बड़ी विशेषता होनी चाहिए, जो संपादक है वो इस चीज़ का विशेष ध्यान दे कि उसमें जो स्पेलिंग है वो मिस्टेक ना हो, वर्तनी त्रुटियां नहीं होनी चाहिए। दूसरी चीज, भाषा और व्याकरण की अशुद्धि ना हो, भाषा सही होनी चाहिए, कोई अभद्र भाषा नहीं होनी चाहिए, मान लो कोई गाली देते हुए कोई ऐसी रचना नहीं हो, और व्याकरण सही हो, मतलब अब ऐसा नहीं हो कि हम पुल्लिंग की बात कर रहे हैं और उसमें क्रिया स्त्रीलिंग की लगा रहे हैं। तो इन सब कुछ चीजें हैं, इन सब का हमें ध्यान होना चाहिए। किसी बड़े को पहले दिखा सकते हो, मतलब वो जो फाइनल पेपर में लिखने हैं इसके पहले क्या करो, किसी बड़े को दिखवा लो, जांच करवा लो कि आप जो लिख रहे हो वो सही है कि नहीं। किस किस तरीके से, उसमें स्पेलिंग नहीं होनी चाहिए, उसमें वर्तनी त्रुटियां नहीं होनी चाहिए, उसका व्याकरण सही होना चाहिए और उसकी भाषा सही होनी चाहिए। ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरा देखो, अपनी लिखी मौलिक रचना को खेल, कहानी, कविता जो कुछ भी हो पहला स्थान दो, दूसरे की प्रिय रचना को दूसरा स्थान दो, चोरी की रचना मत दो। देखो इसको अब कुछ लोग आपको ऐसे एक्सप्लेन करेंगे कि जो आप, आप क्योंकि ये पब्लिश कर रहे हो तो आप जो हो अपनी रचना पहले लिखो। नहीं भाई, यहाँ पे इसका सिंपल सा मतलब है कि जो स्वरचित कविताएं हैं या फिर स्वरचित चीजें हैं, फिर वो आपका लेख हो सकता है या कहानी हो सकती है या कविता हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जो लेखकों ने खुद से लिखा है, किसी का चोरी नहीं किया है, उनको पहले जगह दो और बाद में उन लोगों को दो जो किसी और का लिख रहे हैं, किसी और के नाम पे। लेकिन भूल कर भी वहां पे अपना नाम डालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप खुद का नाम डालोगे तो क्या हो जाएगा, वो चोरी की रचना हो जाएगी। चलो जल्दी से अब आगे देख लेते हैं। तीसरा पॉइंट, लिखने लिखाने से पहले यदि साथी लेखक चाहते हो तो उनसे बात कर लो, क्या लिख रहे हैं और मतलब उस पर साथ मिलकर विचार कर लो। मतलब देखो वही वाला पॉइंट जो मैंने अभी बताया, पहले डिस्कस कर लो कि भाई मैं पत्रिका निकाल रहा हूँ तो मुझे ये बताओ, क्या मान लो मैंने मौसम पे कोई पत्रिका निकाल रहा हूँ तो क्या कोई ऐसा है कि तुम समर पे लिख लो या फिर तुम ग्रीष्म पे लिख लो, तुम शीत पर लिख लो, तुम वसंत पर लिख लो, ऐसे अलग अलग कर दे, ऐसा कर लो, या तो फिर ऐसा कर लो कि सब अलग अलग कोई विषय लाओ और उसको हम लिखते हैं और हम उसका शीर्षक कुछ भी दे देंगे, लाइक मान लो कि बच्चों के आईने से, हाँ, या दर्पण, ऐसे करके कोई चीज़ दे सकते हैं जो समाज पे लिख रहे हो। ये सब चीज़ें पहले डिसाइड कर लो, कौन क्या काम करेगा, किस चीज़ पर करेगा, डिस्कशन पहले हो जाए ताकि लिखने वाला भी क्लियर है और हम छापने वाले तो हम भी क्लियर हैं पूरी तरह। आगे देख लेते हैं जल्दी से, चौथा पॉइंट देखते हैं। तुम अपनी पत्रिका निकाल रहे हो, अतः संपादक होने का घमंड मत करो, बल्कि अपने लेखकों को प्यार करो, उन्हें आदर सम्मान दो। कमजोर रचना को ठीक करने करना हो तो उनको बता दो। देखो बच्चों यहाँ पे क्या पॉइंट कह रहा है, ये जो पॉइंट कह रहा है वो देखो कितना प्यार से वो बात समझा रहा है कि सबसे पहली चीज, जब तुम अगर संपादक बन रहे हो, तुम अपनी पत्रिका निकाल रहे हो, तो कभी भी इस चीज का घमंड मत करो कि मैं पत्रिका बना रहा हूं, ठीक है। और जो तुम्हारे लेखक हैं, जो जिन्होंने तुम्हें अपनी रचनाएं दी हैं, उनको तुम कुछ भी ना समझो, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। उनसे प्यार से बात करो, डील करो, क्योंकि देखो एक ऑर्गेनाइजेशन तभी अच्छी चलेगी जब उसके जो लोग हैं, आपकी मैगजीन लोग क्यों पढ़ेंगे, क्यों उस मैगजीन में कोई ड्राइंग देख रहा है? नहीं भाई, वो मैगजीन का मतलब है, वो पत्रिका का मतलब है कि कितने लोग उसको पढ़ रहे हैं, कितने लोग उसमें जो ज्ञान की बातें हैं वो वो देखना चाह रहे हैं, है कि नहीं। इसीलिए अपने जो लेखक हैं उनसे कभी भी बदतमीजी मत करो, उनसे प्यार से बात करो, आदर करो और सम्मान करो, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि आपके अनुसार कोई ऐसी रचना है जिसमें कोई कमी है, कुछ भी इस तरह की चीजें हैं, तो उसको पता है, उसको कभी ऐसा बेइज्जती ना करो कि आपने ये गलत लिखा है, वो ऐसा नहीं है, या फिर आप खुद से ठीक कर दो। नहीं, किसी और की कोई जो रचना है लिखी हुई उसको हम नहीं ठीक कर सकते, हम उसको बता सकते हैं कि देखो आप इसमें ये ये चीजें ठीक कर लो, अच्छा होगा, तो आप उसी को बता दो ताकि वो उसको और अच्छा करके आपको बेस्ट वर्जन दे दे अपनी रचना का, ठीक है। आओ आगे देखते हैं पांचवा पॉइंट क्या है। पत्रिका लिखावट और सजावट में जितनी खूबसूरत बना सकते हो बनाओ। क्या क्या जो पत्रिका है वो लिखावट में और सजावट में, मतलब बच्चों जो आपकी पत्रिका आपको जो आप छाप रहे हो उसमें एक चीज ध्यान देना कि वो बहुत ही खूबसूरत हो, लेखन लेखन शैली भी और सजावट में भी। मतलब देखो उसमें जो आप लिख रहे हो वो भी बहुत प्यारा होना चाहिए, पढ़ने के बाद लोगों के दिल में एक बहुत अच्छा छाप छोड़ जाना चाहिए। और दूसरी चीज, वो छाप तो तब छोड़ा जाएगा ना जब वो देखने में सुंदर होगी, तभी तो लोग उसको उठा के पढ़ेंगे।
अब एक बात बताओ, कोई गंदी राइटिंग में लिखी हो, जैसे आपकी टीचर है, ठीक है, आपकी अध्यापिका बोलती है ना तुम्हारी नोटबुक बहुत गंदी है, मैं उसको चेक नहीं करूंगी। एग्जाम में भी देखना, जो बच्चे की राइटिंग अच्छी होती है ना, स्पष्ट होती है, सुंदर होती है, उसको अच्छे मार्क्स आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। समझ रहे हो क्यों? क्योंकि वहां पे मतलब देखो, सुंदर का मतलब ये नहीं कि हर वर्ण को बहुत मोतियों की तरह सजाओ, नहीं, मतलब ऐसा लिखो कि बहुत स्पष्ट हो और देखने में आकर्षित हो। उससे क्या होता है ना कि सामने वाले क्या पढ़े, उसके अंदर जब वो उसको पढ़ने के लिए इच्छुक होगा, और जैसे ही वो पढ़ने के लिए इच्छुक होगा उसके बाद हमारा प्रश्न उठता है कि उसके अंदर क्या लिखा है। समझ में आया? जो आपका साथ जो साज सजावट होती है और जो आपकी लिखावटें हैं वो लोगों को आकर्षित करने में मदद करेंगी, आपकी पत्रिकाओं को पढ़ने के लिए उत्सुक करेंगी, और जो पढ़ने के बाद उसकी भावना कितनी अच्छी है उस लेख की, उस रचना की, उससे उनको कितना ज्ञान मिला, ये ये डिसाइड करेगी कि वो पत्रिका की जो सामने वाला पढ़ रहा है पाठक के दिमाग में उसकी छवि कितने लंबी चलने वाली है। यहां तक समझ में आ गया? चलो आगे देखते हैं। जब तुम्हारी पत्रिका सिलसिलाकर तैयार हो जाए तो सारे लेखक साथियों को इकट्ठा करो, और यदि माँ चाय पकौड़े पकौड़ी का जुगाड़ कर दे तो क्या कहने। मतलब देखो, जब सब तुम्हारी पूरी जो पत्रिका है पूरी कंप्लीट हो गई है, पूरी तरह से बन चुकी है, उसमें सिल दिए हो, मतलब स्टेपलर कर दिए हो, मतलब उसको बाइंडिंग कर दी हो, पूरी तरह से तुम्हारी पत्रिका बन के तैयार है, नाम, शीर्षक, उसके बाद तुम्हारा इंडेक्स, इंडेक्स के बाद मतलब जैसे जैसे सारी कविताएं, रचना, हर चीज जैसे तुम्हारा कंप्लीट हो जाए ना पूरी, आप क्या करो, जितने लोगों ने उसमें अपनी पत्रिकाओं, अपनी स्वरचित रचनाएं दी हैं उस पत्रिका में, सबको बुला लो और इकट्ठा कर लो, और कोशिश करो घर पे करो। और अगर उस पे आपकी मम्मी चाय पकौड़े बना दे या फिर कुछ इस तरह का नाश्ते की व्यवस्था करा दे तो क्या ही करना। ये देखो, ये क्या बात करें, जब हम या मान लो बड़े-बड़े लोग बुक अपनी रिलीज करते हैं तो उन लोग क्या करते हैं पता है, प्रेस रिलीज रखवाते हैं, वहां पे रिपोर्टर्स को बुलवाते हैं, बड़े-बड़े लोगों को बुलवाते हैं, वहां पे बुक का रिव्यू किया जाता है, बुक क्या है, बुक किस बारे में है, बड़े-बड़े ऑथर्स ये काम करते हैं। यहाँ पे बच्चे बना रहे हैं पत्रिका, तो बच्चों के स्तर पे भाई क्या करो, अपने जो जो लोगों ने रचनाएं दी उनको घर पे बुला लो, चाय पकौड़े की पार्टी दे दो और वहां डिस्कशन कर लो कि भाई देखो ये पत्रिका है, सबको एक एक करके पढ़ाओ कि देखो ये हमारा पूरा कंबाइंड मेहनत है। जैसे आप लोग ग्रुप प्रोजेक्ट करते हो ना, ग्रुप प्रोजेक्ट करने के बाद जब पूरा प्रोजेक्ट बन जाता है तो आप लोग एक बार बैठ के डिस्कशन करते हो ना, ये देखो ये प्रोजेक्ट है, हर मेंबर को दिखाते हो, तो ये वही चीज यहाँ पे वो बोला जा रहा है। आगे देखते हैं, पत्रिका के अंत में कुछ पृष्ठ कोरे छोड़ना ना भूलना। क्या नहीं भूलना भैया? कुछ पृष्ठ मतलब बच्चों कुछ पन्ने कैसे होने चाहिए? कुछ पृष्ठ कोरे होने चाहिए। कोरे का मतलब पता है क्या है? कोरे का मतलब जो साफ पन्ने, मतलब जो कि खाली पन्ने, ये नहीं उस पर लिखा हो। देखो अब इसका क्या करेंगे, क्योंकि भाई सारी पत्रिकाएं जो भी चीजें हैं वो तो जो रचनाएं हैं वो सब तो पत्रिका में लगी हुई हैं, पर खाली पन्ने क्यों? देखो ये जो खाली पन्ने हैं, आप हमेशा देखना कोई भी नोटबुक होती है उसमें हमेशा एक पेज पीछे का ब्लैंक रहता है, और अधिकतर पीछे का ब्लैंक पेज हम लोग अपना लिखने के लिए प्रयोग करते हैं, रफ वर्क या कोई भी इंपॉर्टेंट चीजें, ठीक है। लेकिन इस पत्रिका में उसका क्या उपयोग होगा जानते हो? चलो आगे देखते हैं। इस पर अपने माता पिता, अध्यापक या आसपास के कुछ छोटे बड़े लेखकों हो लेखक हो तो उनसे उनकी राय लिखवा लेना। मतलब बच्चों यहाँ पे जो बात हो रही है ये फीडबैक की बात हो रही है। किसकी? फीडबैक। मतलब कह रहा है कि तुम जब बुक बनवाना अपनी सिलने के पहले दो तीन कोरे कागज जरूर उसमें लगा देना, दो तीन कोरे पन्ने उसमें लगा देना। उससे जानते हो क्या होगा, आपका जो जो लोग उसको पढ़ते जाएंगे उससे बोलना उस पर फीडबैक लिखें। क्या होगा, अब मान लो वो पत्रिका, मान लो मैंने, मान लो तुम लोगों ने बनाई और मैं आपकी हिंदी टीचर हूँ, आपने मुझे लाके दिखाई, मैंने उसको पढ़ा, मैंने करे वाह ये तो बहुत अच्छा है, और पीछे मैंने लिखा कि बच्चों ने बहुत अच्छे मेहनत करके ये जो कार्य किया है उसके लिए मैं सराहती हूँ, ठीक है। अब वो जब दूसरे लोग पढ़ेंगे, मान लो साइंस टीचर ने पढ़ा, तो वो भी देखेंगे, तो उसके साथ साथ वो ये भी देखेंगे ना कि मैंने कुछ कमेंट लिखा है उस पर फीडबैक बहुत अच्छा मिला है, वो वो भी कुछ ना कुछ अच्छा लिखेंगे। तो वैसे करके ना जब आप, पता है देखो तारीफ सुनने का शौक सबको होता है, होता है कि नहीं, ऑनेस्टली बताना। तो भाई वहां पे भी वो जो है ना आपकी जब तारीफें होंगी, और यदि किसी ने अगर कोई आपको नुस्ख निकाला, कोई भी मान लो कि कोई भी कमी निकाली, कोई कमी बता दी, यहाँ पे ये चीज कमी है आप इसको ठीक कर लो, तो आपको अगली बार क्या चीजें करनी है, क्या चीजें आपको अपनी नेक्स्ट पत्रिका में, मतलब क्या चीजें नहीं करनी है नेक्स्ट पत्रिका निकालने में, वो आपको पता चल जाएगा। बेसिकली लोगों से फीडबैक लेने की बात यहाँ पे की गई है। आगे देख लेते हैं। फिर स्कूल खुलने पर अपने अपने शिक्षकों को भी दिखाना, उनकी राय लिखवाना, और यदि चाहो तो अपने स्कूल के प्रमाण पत्र के साथ हमें अपनी पत्रिका निकालने की सूचना देना। मतलब लेखक जी कह रहे हैं भाई कि अपने स्कूल में निकलवाओ, कोशिश करो कि आपके स्कूल में भी आप दिखाओ, सबको फीडबैक लो, और ये जो है आप अपने पूरे स्कूल में निकलवाओ। जैसे मैगजीन निकलती है ना, वैसे बताओ कि ये मैं ये स्टूडेंट ने निकाली है मैगजीन, खुद की बनाई हुई, इसको रिलीज करवाओ। और ये देखो यहाँ पे क्या है ना वर्ड प्रमाण पत्र, प्रमाण पत्र मतलब बच्चों सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट को हम हिंदी में क्या कहते हैं, प्रमाण पत्र। तो ये कह रहे हैं कि और अगर ऐसा होता है तो फिर जो तुम्हें प्रमाण पत्र मिलेगा स्कूल से, उस चीज को लेखक के पास भिजवा दो। यहां तक समझ में आ गया? चलो, वैसे दुनिया के बड़े लेखकों ने अपनी खुशी के लिए शुरू शुरू में अपने हाथ से लिखी पत्रिकाएं निकाली हैं। क्या बता रहे हैं कि जो हमारे दुनिया में जो बड़े बड़े लेखक आज बन चुके हैं, उन्होंने बचपन में अपनी खुशी के लिए, किस चीज के लिए भाई, अपनी खुशी के लिए अपने हाथों से लिखी जो पत्रिकाएं हैं उसको निकाली हैं, किसी नाम के लिए नहीं, मतलब किसी प्रकार के नाम ख्याति के लिए नहीं निकाली थी, अपने खुशी के लिए भाई मैंने लिखी है, मेरे खुद के लिखी ये जो पत्रिका है ये मैं दिखा रही हूँ। फॉर एग्जाम्पल आप लोगों ने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बनाए होंगे, ठीक है, वो प्रोजेक्ट लोग क्या करते हैं लेकर के वो कभी ना कभी कूड़े में फेंका जाता है। पर आप सोचो जिस प्रोजेक्ट को आपने मेहनत से बनाया हो और आप उसको खुद संभाल के रखो तो आपको भी अच्छा लगता है ना। बस ये वही चीज कह रहा है बच्चों, उसमें ज्यादा घुमाने वाली बात नहीं है। वो सिंपल कह रहा है कि भाई जो ऐसे बड़े बड़े लोग जो लाइफ में बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स बनाते हैं वो भी स्टार्टिंग में छोटे छोटे प्रोजेक्ट से ही उन्होंने शुरू किया होगा। उसी प्रकार जो हमारे लेखक है, बड़े बड़े लेखक जो आज बन चुके हैं, वो भी पहले के टाइम पे अपने शौक के लिए क्या करते हैं, अपनी पत्रिकाएं निकालते थे और अभी भी कई लोग निकालते हैं, पर उसमें नाम के लिए नहीं, ख्याति के लिए नहीं, बस शौक के लिए करते हैं, ठीक है, अपनी खुशी के लिए। आगे, चाहो तो उनका यह रास्ता अख्तियार कर सकते हो। मतलब देखो फिर ये अख्तियार है ना, ये उर्दू अल्फाज है, हाँ भाई ये उर्दू भी है लेकिन ये नेपाली भी है। यहाँ पे आपको एक दो वर्ड नेपाली के मिले थे, याद है मैंने एक और वर्ड आपको बताया था, जल्दी से कमेंट करो कौन सा वो वर्ड था। ये अख्तियार का मतलब होता है अथॉरिटी, अधिकार, ठीक है, हिंदी में हम इसको अधिकार बोलते हैं। तो यहाँ क्या कह रहा है कि चाहो तो उनका ये रास्ता, ये जो रास्ता है जो बड़े-बड़े लेखक लोग करते हैं, ये रास्ता चाहो तो तुम भी अपने अधिकार में लाके उपयोग कर लो, तुम भी इसका इस्तेमाल कर लो, ठीक है, और हमारी शुभकामनाएं अभी से ले लो। और हमारे लेखक जानते हैं कि जो बच्चे हमारे काम करेंगे वो बहुत अच्छा करेंगे, इसीलिए भाई हमारी जो शुभकामनाएं हैं वो अभी से ले लो। ये तो भाई लेखक ने कह दिया, अब हम भी बता दे रहे हैं, मुझे भी पूरा भरोसा है जो हमारे magnet brains के प्यारे प्यारे विद्यार्थी हैं वो सभी इतने काबिल हैं कि वो हर कार्य को अच्छे से कर सकते हैं, है कि नहीं। और इसीलिए भाई मेरी तरफ से भी ढेर सारी शुभकामनाएं ले लो, क्योंकि अब आप लोग के एग्जाम्स भी आने वाले हैं और आप लोग इस तरीके के जब चीजें सीखते हो, नए नए पाठ सीखते हो, जो कि हाँ मैं कह सकती हूँ बहुत ही ज्यादा आपको साइंस, आपको जीवन में कह लो कि ये आपको ये नहीं बता देगा कि, कि रॉकेट कैसे बनता है, क्या चीजें कैसे बनती है, लेकिन हाँ हमारी हिंदी में एक बहुत बड़ी शक्ति है, वो आपको ये जरूर बता देगी कि आप इंसान कैसे बनो, आपके अंदर मानवीय गुण क्या है। कहीं ना कहीं आज हमारे मोरल एजुकेशन जो एक, एक बुक हुआ करती थी, कभी ना कभी एक हम लोगों का पीरियड हुआ करता था, वो आज पूर्णतः लुप्त हो गया है। हम लोगों के अंदर जो अब इंसानियत की चीजें, मानवीय गुणों को जो उजागर किया जा रहा है, वो केवल अंग्रेजी और हिंदी के कहानियों के द्वारा किया जा रहा है। हालांकि अंग्रेजी में बुक्स तो बहुत कम ही लोग पढ़ते हैं और हिंदी में भी, भाई हिंदी में तो और ही कम पढ़ते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि किताबें, मतलब मेरा सिंपल से कहने का मतलब है किताबें पढ़ने का रेशियो बहुत ही कम हो गया है जीवन में। तो जो अब आपको हिंदी में जिस तरह पाठ सुनाई दे रहे हैं, अंग्रेजी के जो पाठ हैं, उसको जो कहानियां हैं उसका मर्म निकालो, उसका अर्थ समझो क्या बताना चाह रही है, और उसको अपने अपने जीवन में कभी ना कभी कोशिश करो कि एक बार ट्राई करके देखो। ट्राई करने में आपका भी नुकसान नहीं है, है कि नहीं। चलो, और अब ये काम एक काम और कर दो जल्दी से, ये वीडियो को अपने उन फ्रेंड्स को भेज दो जिनके साथ आप सच में चाहते हो कुछ अपना पत्रिका निकालना।
हो सकता है अभी आपको कुछ इसका इस्तेमाल नहीं हो, लेकिन बच्चों यकीन मानो जब आप एक बार बड़े हो जाओगे ना और अपने पुराने वो होता है ना कि यादों के एल्बम से जब आप निकालोगे अपने ये सब चीज़ों को, ये सब काम जो आपने किया है, तो आपको याद आएगा हाँ भाई Magnet Brains के आध्या मैम ने कहा था मैंने पत्रिका बनाई थी और देखो आज कहीं ना कहीं वो एक टाइम है जब आप अपने बच्चों को दिखाओगे उस टाइम में तो आपको बहुत एक प्राउड फील होगा कि हाँ आप, अभी आप लोगों के पास काम कम है, स्किल्स को डेवलप करो। मैं बार बार एक ही चीज़ कहती हूँ, हमेशा अपने स्किल पे ध्यान दो। बाकी पढ़ाई के लिए टेंशन क्यों ले रहे हो? Magnet Brains की पूरी टीम है ना भाई, आपको हाई क्वालिटी कंटेंट दे रही है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। कोई भी सब्जेक्ट हो, अगर आप cbse बोर्ड से हो तो भाई इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए किंडरगार्टन से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक के पूरे कोर्सेज अवेलेबल है। और यदि आप हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हो तो भी बिल्कुल टेंशन मत लो भाई, क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक Magnet Brains की पूरी टीम लगी हुई है आपको हाई क्वालिटी कंटेंट देने के लिए। कोई भी सब्जेक्ट हो डालो यूट्यूब पे Magnet Brains की प्लेलिस्ट देख लो, आपको बेस्ट टीचर्स के आपको वीडियोस मिल जाएंगे। चाहो तो हमारी वेबसाइट एक्सेस कर लो या फिर मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो जल्दी से। फिर आप UP board, MP board, Rajasthan board, Delhi board या फिर बिहार बोर्ड से हो, कोई परेशानी नहीं है। हिंदी मीडियम वालों बच्चों को भी Magnet Brains Hindi मीडियम भाई आपको पूरी तरह से सपोर्ट कर रहा है। जल्दी से खाली आपको क्या करना है, वीडियो को शेयर कर दो, दोस्तों को लाइक कर दो और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो मिलते हैं हम आपसे नए वीडियो में, और तब तक के लिए जय हिंद और जय हिंद की हिंदी।